Hello students, myself Yogendra Bagadia, team botany CLC Sikar. स्वागत है बच्चों आपका CLC ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे दंगल नंबर आठ। इससे पहले आपने जितने भी दंगल अटेम्प्ट किए बहुत अच्छे गए हैं, नो डाउट। ये जो दंगल हुआ है ये भी आपका बहुत अच्छा गया है। सारे क्वेश्चन जो है वो आपके एनसीईआरटी बेस्ड है बिल्कुल, और इन क्वेश्चन के अंदर पूरे के पूरे जो है वो सिलेबस को कवर किया गया है और बिल्कुल जहां पे कॉन्सेप्ट बनता है और कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन आता है, डाटा बेस्ड क्वेश्चन आता है, तो वो सारे क्वेश्चन जो है वो आपके कवर किए गए हैं। उम्मीद है ये जो पेपर है वो आपका बहुत अच्छे से गया है और मैक्सिमम आपने सारे क्वेश्चन राइट किए। फिर भी अगर एक दो क्वेश्चन अभी भी अगर आपको ऐसा लगता है कि भाई कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन गलत हो रहे, तो अपन यहाँ पे वन बाय वन करके एक एक करके सॉल्यूशन करते हैं और देखते हैं कि जो क्वेश्चन अपना गलत हुआ है उसको अपन बिल्कुल सही करेंगे यहाँ, ठीक है। तो करें स्टार्ट बच्चों। Question number 151, which of the following taxonomic category are common for Triticum and Mangifera? Triticum और मेंजीफेरा के लिए निम्नलिखित में से कौन सी वर्गीय की श्रेणियां समान है? देखो आपको याद रखना है, किंगडम से लेकर के स्पीसीज तक यहां पर बिल्कुल एनसीईआरटी के अंदर एक टेबल दे रखा है और उसके अंदर गेहूं और आम के बारे में बता रखा है। तो इसमें अगर अपन देखें तो जैसे किंगडम की बात करते हैं तो किंगडम में प्लांटी, एंजियोस्पर्मी, डाइकोट, सेपेंडेल्स, अनाकार्डियसी, मेंजीफेरा और इंडिका, ये तो होता है किसका? मेंजीफेरा का हो जाएगा। सेकंड अगर अपन ये कहें कि जैसे ट्रिटिकम है तो ट्रिटिकम के अंदर अगर अपन देखें तो यहां पर और मेंजीफेरा के अंदर अगर अपन कहें कि जो डिवीजन है वो डिवीजन दोनों के अंदर आपके क्या रहेगा? कॉमन रहेगा। और वो डिवीजन क्या रहेगा आपके एंजियोस्पर्मी। किंगडम की बात करें तो किंगडम दोनों के अंदर कॉमन है, कौन सा रहेगा आपके प्लांटी, पर डिवीजन सेम है, क्लास सेम नहीं होगा, क्योंकि जो क्लास है वो क्लास डाइकोट तो मेंजीफेरा का होगा और मोनोकोट ट्रिटिकम का होगा। ऑर्डर की बात करें और क्लास की बात करें तो ये भी जो है वो सेम नहीं होगा। फैमिली की बात करें तो जो फैमिली है मेंजीफेरा की और वो मेंजीफेरा की एनाकार्डियसी और ट्रिटिकम की कौन सी होगी आपके पोएसी हो जाएगी, ठीक है। तो ये ऑप्शन भी नहीं होगा। तो यहां पे जो फर्स्ट ऑप्शन है वो फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा। आई बात समझ में? बिल्कुल एनसीईआरटी बेस्ड जो है वो आपके क्वेश्चन फ्रेम किया गया है और बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि टेक्सोनॉमिक कैटेगरी यहां पे जो है वो सिमिलर पूछा गया है, तो डिवीजन और जो किंगडम है वो किंगडम और डिवीजन दोनों क्या हो जाएंगे आपके सेम हो जाएंगे। तो ऑप्शन क्या जाएगा अपना, फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं 152 के अंदर।
सोलेनम, पिटूनिया, धतुरा अगली उच्च श्रेणी में लक्षणों के आधार पर रखे जाते हैं, मतलब इनको किसके आधार पे जो है वो आपके रखा जाता है। तो बिल्कुल फैमिली जो एक टॉपिक दे रखा है एनसीईआरटी के अंदर, उसके अंदर क्लियरली मेंशन कर रखा है कि ये जो है वो एक ही सेम फैमिली के अंदर आते हैं, और वो फैमिली कौन सी होती है आपकी, सोलेनेसी फैमिली होता है। और इसके अंदर जो इनमें डिफरेंस किया गया है वो डिफरेंस जो है वो आपके रिप्रोडक्टिव और वेजिटेटिव कैरेक्टर के बेसिस पे किया गया है, या प्रजनन और कायिक लक्षणों के आधार पे जो है वो आपके देखने को मिल रहा है। तो ऑप्शन क्या होगा इसके अंदर, सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। तो एक सौ बावन में क्या रहेगा, सेकंड ऑप्शन है, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं आगे, 153, how many statement are right for given figure. दिए गए चित्र के लिए कितने कथन सही है। It include in brown algae, बिल्कुल सही है, ये एग्जाम्पल है फ्यूकस का, एनसीईआरटी के अंदर डायग्राम दे रखा है और वो ब्राउन एल्गी के अंदर आता है। It represent diplontic life cycle. देखो क्वेश्चन को आप यहां पे देख रहे हो तो यहां पे कोई भी पॉइंट, जैसे पूरा यहां पर ब्राउन एल्गी को कवर कर लिया गया इन चार स्टेटमेंट के थ्रू, तो यहां पर हर एक चीज को आप अच्छे से नोटिस कर लें। Diplontic life cycle no doubt जो एल्गी होता है उसमें हैप्लोन्टिक लाइफ साइकिल होता है, बट एक्सेप्शन फॉर्म में इसमें क्या होता है, डिप्लोन्टिक लाइफ साइकिल होता है, तो ये भी सही हो जाएगा। It contain chlorophyll A and D, A and C होता है, जेंथोफिल होता है, बट ए एंड सी होता है, तो ये इसके रीजन से ये गलत हो गया। It gametes are pyriform, बिल्कुल सही बात है, और हैव अनइक्वल फ्लेजिला, तो ये भी सही बात है क्योंकि यहां पर इक्वल नहीं होता है। इक्वल किसके अंदर होता है, आपके ग्रीन एल्गी के अंदर होता है। It represent in the form of floridean starch, तो यहां पर फ्लोरिडियन स्टार्च नहीं होता, क्या होता है, लेमिनेरियन और मैनिटोल फूड स्टोर होता है। तो एक तो ये सही हो गया, एक ये सही हो गया, एक ये सही हो गया, तो यहां पर तीन स्टेटमेंट क्या होंगे, राइट हो जाएंगे। तो आंसर क्या होगा, फोर्थ ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। तो एक सौ तिरपन के अंदर क्या होगा, फोर्थ ऑप्शन। नेक्स्ट आगे बढ़े, पौधों के समूह का चयन कीजिए जो सवन ऊतक रहित एम्ब्रियोफाइट्स में सम्मिलित है। Select pair of plants include as non vascular embryophytes. मतलब यहां पे अपने को ये देखना है कि एम्ब्रियोफाइट्स बेसिकली कहां से स्टार्ट हो रहे हैं, ब्रायोफाइटा से स्टार्ट हो रहे हैं। टेरिडोफाइटा भी एम्ब्रियोफाइट्स है, जिम्नोस्पर्म भी है, एंजियोस्पर्म भी है, बट यहां पे नॉन वेस्कुलर, तो नॉन वेस्कुलर कौन से होते हैं आपके, ब्रायोफाइट्स होते हैं। तो ब्रायोफाइट्स के एग्जांपल देख लो आप, स्पाइरोगायरा, स्फेग्नम, तो ये नहीं होगा स्पाइरोगायरा क्योंकि किसके अंदर आता है, एल्गी के अंदर आता है। स्फेग्नम, सिलेजिनेला, सिलेजिनेला क्या है आपके, टेरिडोफाइट्स तो है बट नॉन वेस्कुलर नहीं होता, वेस्कुलर प्लांट्स होते हैं। मार्केंशिया और स्फेग्नम बिल्कुल सही बात है, और वॉल्वॉक्स और पोलिक्टोट्राइकम, तो यहां पर एक सौ चौवन के अंदर जो ऑप्शन होगा वो क्या हो जाएगा आपके, थर्ड ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा, क्योंकि वॉल्वॉक्स क्या है, एल्गा हो जाएगा, ग्रीन एल्गा होता है, ठीक है। नेक्स्ट, Gemmae are found in and perform asexual reproduction to produce new plants. Gemmae में उपस्थित होते हैं, ये अलैंगिक प्रजनन द्वारा नए पौधों को बनाते हैं। देखो जेमी की बात करें तो यहाँ पर अपन जानते हैं कि भाई इस तरीके से जो इसकी ऊपरी सतह होती है तो यहाँ पर क्या प्रेजेंट होते हैं, जेमी प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। और ये बेसिकली किसमें होता है, लीवरवर्ट के अंदर होता है, ब्रायोफाइट्स के अंदर होता है। और लीवरवर्ट में यहाँ पे एक एग्जाम्पल दे रखा है और वो एग्जाम्पल कौन सा है, मार्केंशिया है। तो मार्केंशिया देखो पाइनस नहीं होगा, साइकस नहीं होगा, सिलेजिनेला नहीं होगा क्योंकि टेरिडोफाइट आता है तो मार्केंशिया हो जाएगा। पाइनस नहीं है, साइकस नहीं है, मार्केंशिया हो जाएगा और सिलेजिनेला भी नहीं होगा। तो आंसर क्या होगा, 155 के अंदर थर्ड ऑप्शन राइट हो जाएगा। और ये कहीं ना कहीं न्यू प्लांट के फॉर्मेशन में क्या होता है, रिस्पॉन्सिबल होता है, ठीक है। नेक्स्ट 156, tracheid vessels sclereids are similar in that they all. वाहिनिका, वाहिका, स्क्लेरिड्स समान होते हैं क्योंकि देखो सबसे समानता यह है कि तीनों के तीनों क्या होते हैं, मृत होते हैं, डेड होते हैं, ठीक है। अगर अपन ये कहें कि सेकेंडरी सेल वॉल, तो सेकेंडरी सेल वॉल तीनों के अंदर क्या होती है, प्रेजेंट होती है क्योंकि डेड है। कंडक्शन वाटर मिनरल्स ट्रेकिड्स करते हैं, वेसल्स करते हैं, बट स्क्लेरिड्स नहीं करते। ये कहीं ना कहीं आपके जो है वो आपके मैकेनिकल सपोर्ट या यांत्रिक सहायता में क्या करते हैं, सहायता करेंगे। फंक्शनल when dead, जब ये मृत होंगे, डेड होंगे, तभी क्या करेंगे, ये काम करेंगे, ठीक है। Have open end, open end जो है वो सब में नहीं होता है, तो यहां पर थर्ड ऑप्शन क्या होगा, 156 के अंदर राइट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट 157, पत्तियों में भरण ऊतक किस रूप में उपस्थित होता है? In leaves ground tissue present in form of, बिल्कुल दे रखा है एनसीईआरटी के अंदर, पर्ण मध्योतक में होता है, एपिडर्मिस में नहीं होता है, सवन ऊतक में नहीं होता है, रक्षक कोशिका में नहीं होता है, मीजोफिल में होगा, एपिडर्मिस में नहीं होगा, वेस्कुलर टिश्यू में नहीं होगा, गार्ड सेल्स के अंदर नहीं होगा। तीन टाइप के टिश्यू होते हैं, epidermal tissue system, ground tissue system और वेस्कुलर टिश्यू सिस्टम होता है। तो जो बेसिकली मीजोफिल है वो किसका पार्ट है, ग्राउंड टिश्यू सिस्टम का पार्ट होता है। लीफ के अंदर ये डिफ्रेंशिएट नहीं होता है, लेकिन रूट के अंदर, स्टेम के अंदर ये क्या होता है, डिफ्रेंशिएट होता है, अदर लेयर के अंदर है। तो ये आपको याद रखना है। तो 157 का क्या जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। नेक्स्ट, पौधों के किस समूह में पुष्प सूत्र, देखो which of the, बहुत अच्छा क्वेश्चन है और याद रखना है कि इसके अंदर अपने सिलेबस के अंदर जो फैमिलीज दे रखी है, सोलेनेसी है, फेबेसी है और लिलियसी है मोस्टली, ठीक है, और एक क्रूसीफेरी भी दे रखा है। तो उनसे रिलेटेड जितने भी एग्जाम्पल्स है, उसका फ्लावर फॉर्मूला है, उसका फ्लावर डायग्राम है, या उससे जितने भी रिलेटेड इंफॉर्मेशन है वो अपने को अच्छे से याद रहना चाहिए, पता होना चाहिए। तो यहां पर एक फॉर्मूला दे रखा है और उस फॉर्मूले के अंदर आपको नो डाउट ये फॉर्मूला आप देखते ही बता सकते हो किसका है, सोलेनेसी का है। अब यहां पे अपने को ये देखना है कि सोलेनेसी के एग्जाम्पल कौन-कौन से हैं।
मकोई है, बेलाडोना है, बिल्कुल सही बात है। पिटूनिया, टुलिप, टुलिप नहीं होता है, ठीक है ना, ये नहीं होगा। एलियम सेपा और कोल्चिकम ऑटमनेल ये भी नहीं होगा, ये लिलियसी का होता है। सेजबानी और मकोई, मकोई होगा बट सेजबानिया नहीं होगा। तो यहाँ पे ऑप्शन क्या होगा, फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, 158 का क्या हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन राइट हो जाएगा। बिल्कुल एग्जाम्पल्स याद रखने हैं जितने भी एनसीईआरटी के अंदर मेंशन कर रखे हैं, ठीक है। Next 159, mitochondria are semi autonomous as they possess. Mitochondria अर्ध स्वायत्त है क्योंकि ये धारण करते हैं। तो सेमी ऑटोनोमस की अगर अपन बात करें तो यहाँ पे अपने को याद रखने हैं दो सेल ऑर्गेनेल, दो कोशिकाओं, एक तो है माइटोकॉन्ड्रिया और एक है क्लोरोप्लास्ट है। दोनों ही सेमी ऑटोनोमस होते हैं। और इसका मतलब क्या होता है कि जैसे माइटोकॉन्ड्रिया की मैं बात करूं यहाँ पे, तो माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर क्या होता है, आपके डीएनए प्रेजेंट होता है, सर्कुलर डीएनए प्रेजेंट होता है। और ये जो सर्कुलर डीएनए है, ये सर्कुलर डीएनए आरएनए और प्रोटीन का सिंथेसाइजेशन करता है। तो इसके लिए डीएनए भी है, आरएनए भी है और राइबोसोम भी होता है सेवेंटी एस टाइप का। तो इसलिए यहां पर सेमी ऑटोनोमस का जो रिस्पेक्ट अपने को देखना है तो वो बेसिकली थर्ड ऑप्शन के लिए होगा। तो 159 का क्या हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन। केवल डीएनए से काम नहीं चलेगा, डीएनए और आरएनए से काम नहीं चलेगा, प्रोटीन कैसे बनेगा, प्रोटीन डायरेक्ट नहीं बनता है, वो डीएनए से पहले आरएनए बनता है, आरएनए से फिर क्या बनता है आपके प्रोटीन, राइबोसोम के थ्रू क्या बनता है आपके प्रोटीन का फॉर्मेशन होता है। तो 159 का क्या हो जाएगा आपके थर्ड ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। Next 160, cytoskeleton is made up of, कोशिकीय कंकाल बना होता है, कैल्शियम कार्बोनेट कणिका नहीं होगा ये, कैलोज डिपोजिशन नहीं होगा, सेलुलोजिक माइक्रोफिब्रिल नहीं होगा, प्रोटीनियस नेचर के होते हैं। किसके होंगे, प्रोटीनियस नेचर के देखने को मिलेंगे, ठीक है। मतलब चाहे वो आप ये कह दो माइक्रोफिलामेंट, माइक्रोट्यूबुलिन और इंटरमीडिएट फिलामेंट, तीनों ही किसके बने होते हैं आपके प्रोटीन द्वारा निर्मित होते हैं। तो 160 में क्या जाएगा आपके fourth option. Next, a tetrad consist of, tetrad बना होता है। देखो टेट्राड का मतलब क्या हुआ, ये क्रोमोसोम है और इस तरीके से ये हो गया, तो ये टेट्राड हो गया, ठीक है, ये टेट्राड स्ट्रक्चर हो गया, ठीक है बात, ये टेट्राड स्ट्रक्चर हो गया। तो ये होमोलोगस क्रोमोसोम है और एक होमोलोगस क्रोमोसोम के अंदर क्या होते हैं, दो सिस्टर क्रोमेटिड होते हैं। ये दो सिस्टर क्रोमेटिड, ये दो सिस्टर क्रोमेटिड, इनका ये सेंट्रोमियर हो गया, इनका भी ये क्या हो गया आपके सेंट्रोमियर हो गया। बट अगर मैं ये कहूं कि यहां पर ये क्या है तो ये नॉन सिस्टर क्रोमेटिड हो जाएंगे। तो टेट्राड पूछा अपने से, two set of homologous chromosome each with two sister chromatid, बिल्कुल सही है, नॉन सिस्टर क्रोमोसोम नहीं होता है तो ये नहीं होगा।
फोर नॉन होमोलोगस क्रोमोसोम बिल्कुल गलत है ये, फोर नॉन होमोलोगस ये भी गलत हो जाएगा। तो 161 का क्या जाएगा आपके, थर्ड ऑप्शन क्या होगा, राइट हो जाएगा। क्लियर है बात यहाँ पे, बहुत ही इंपॉर्टेंट और एक अच्छा क्वेश्चन है, और हर बार जो सेल डिवीजन है उससे एक क्वेश्चन आता ही आता है, ठीक है। Next question 162, correct sequence of sub stage of prophase first. पूर्व अवस्था फर्स्ट की उप अवस्थाओं का सही क्रम क्या है? देखो, L leptotene, zygotene, pachytene, diplotene, diakinesis, ये याद रखना है। तो leptotene, zygotene, pachytene, diplotene, diakinesis. तो सेकंड ऑप्शन क्या होगा, राइट। ये सीक्वेंस मैच नहीं कर रहा भाई, ये भी सीक्वेंस मैच नहीं कर रहा है और ये भी सीक्वेंस मैच नहीं कर रहा है। तो ऑप्शन क्या होगा इसके अंदर आपके, अगर अपन देखें तो यहाँ पे ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन क्या हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। तो 162 के अंदर क्या होगा, सेकंड ऑप्शन राइट है, ठीक है बात। सीक्वेंस याद रखना है और इनसे हर बार, अभी जैसे मैंने आपको बताया कि हर बार एक क्वेश्चन तो कंफर्म आता ही आता है इससे, ठीक है। 163, identify A B and C in figure given below. दिए गए चित्र में ए बी सी को पहचानिए। बिल्कुल एनसीईआरटी का है, ट्रांसक्रिप्शन का एक डायग्राम दे रखा है एनसीईआरटी के अंदर। ये क्या हो जाएगा, प्रमोटर, ये क्या हो जाएगा, स्ट्रक्चरल जीन, ये क्या हो जाएगा, टर्मिनेटर। देख लो, प्रमोटर, स्ट्रक्चरल जीन, टर्मिनेटर, क्या और है क्या, ये नहीं है, ये नहीं है, ठीक है, ये भी नहीं है अकॉर्डिंग एनसीईआरटी। तो उन्नायक, संरचनात्मक जीन और समापक। तो फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। तो 163 का क्या आंसर होगा, फर्स्ट ऑप्शन क्या होगा, राइट हो जाएगा। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं अपन 164 के अंदर, primary step for regulation of gene expression is, gene अभिव्यक्ति के लिए, नियमन के लिए प्राथमिक चरण। देखो सीक्वेंस दे रखा है यहाँ पे, ठीक है, और वो चरण क्या है, सबसे पहले ट्रांसक्रिप्शन स्तर पर होगा, फिर उसके बाद में स्प्लाइसिंग स्तर पर होगा, फिर उसके बाद में ट्रांसपोर्टेशन के स्तर पर होगा, जिससे न्यूक्लियोप्लास्ट से कहां पे जाएगा, आपके साइटोप्लाज्म की तरफ जाएगा, और फिर उसके बाद में ट्रांसलेशन स्तर पर होगा। तो यहाँ पे फर्स्टली अगर अपन देखें तो रेगुलेशन ऑफ ट्रांसक्रिप्शन बिल्कुल सही है, रेगुलेशन ऑफ ट्रांसलेशन तो होता है बट फर्स्टली नहीं होता है, ये भी नहीं होगा और ये भी नहीं होगा। तो यहां पर अनुलेखन का नियमन, तो फर्स्ट ऑप्शन क्या होगा, 164 का क्या हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन राइट हो जाएगा। आई क्या बात समझ में, बिल्कुल एनसीईआरटी बेस्ड कॉन्सेप्ट है और इन्हीं कॉन्सेप्ट को अपने को अच्छे से याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट 165, In the lac operon system beta galactosidase, बिल्कुल लैक ऑपेरॉन तंत्र में बीटा गैलेक्टोसाइडेज किसके द्वारा कोडित होता है? तो अच्छे से अपन जानते हैं कि ये जो डीएनए होता है इसके अंदर आई जीन, पी जीन और ओ जीन और जेड, वाई और क्या हो जाएगा ए जीन। तो जेड से तो क्या बनता है बीटा गैलेक्टोसाइडेज, वाई से क्या बनता है परमिएज, और ए से क्या बनता है आपके ट्रांस एसिटाइलेज का क्या होता है फॉर्मेशन होता है। तो Z जो जीन है वो क्या बनाएगा बीटा गैलेक्टोसाइडेज बनाएगा। तो 165 का क्या होगा आपके फोर्थ ऑप्शन क्या हो जाएगा राइट। 166 the plant ash indicate, पादप भस्म प्रदर्शित करती है। देखो अगर अपन कोई भी पादप का भाग लेते हैं, पार्ट लेते हैं, जैसे लीफ ले लिया, उस लीफ को अपन ने जला दिया, बर्न किया, तो उसका जो राख बचता है, उसका जो एश बचता है, ठीक है, तो उसके अंदर क्या प्रेजेंट होता है, अकार्बनिक घटक क्या होते हैं, उपस्थित होते हैं। ये आपको याद रखना है। ऑर्गेनिक मैटर ऑफ प्लांट ये नहीं होता है, क्योंकि सारे के सारे किसमें कन्वर्ट हो जाते हैं, अकार्बनिक संरचना में क्या हो जाते हैं, कन्वर्ट हो जाते हैं। Mineral salts absorb by plants बिल्कुल सही है, both mineral salts and organic matter होता ही नहीं है। सिलिका एब्जॉर्प्शन बाय प्लांट्स, तो मोस्टली जो है वो आपके क्या होंगे, जितने भी मिनरल्स हैं वो सारे के सारे राख के अंदर देखने को मिलेंगे। तो एक सौ छियासठ के अंदर क्या होगा आपके सेकंड ऑप्शन है, इसमें भी नहीं है। देखो पादप द्वारा अवशोषित खनिज लवण, ये खनिज लवण कार्बनिक पदार्थ दोनों, तो यहाँ पर देखिए तो सेकंड ऑप्शन क्या होगा, इसके रिस्पेक्ट में क्या हो जाएगा, प्लांट ऐश के रिस्पेक्ट में क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। क्लियर है बात? तो सेकंड ऑप्शन होगा किसके अंदर, एक सौ छियासठ नंबर के अंदर। एक सौ सड़सठ नेक्स्ट बढ़ते हैं, एक सौ सड़सठ के अंदर which of the following is a micronutrient. देखो निम्न में से कौन सा एक लघु पोषक तत्व है, तो ये आपको याद रखने हैं, है ना, कि लघु कौन से है और वृहद कौन से हैं, मैक्रोन्यूट्रिएंट कौन से और माइक्रोन्यूट्रिएंट्स है। कैल्शियम एक मैक्रोन्यूट्रिएंट है, फास्फोरस मैक्रोन्यूट्रिएंट है, कॉपर माइक्रोन्यूट्रिएंट है, मैग्नीशियम, मैग्नीज नहीं है मैग्नीशियम है, एमजी, तो ये भी क्या होता है मैक्रोन्यूट्रिएंट होता है। बट जो कॉपर होता है वो क्या होता है आपके माइक्रोन्यूट्रिएंट होता है। तो 167 का क्या हो जाएगा आपके थर्ड ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what are the aquaporin in facilitated diffusion process. सुसाध्य विसरण में एक्वापोरिन क्या है? देखो बिल्कुल ये मेम्ब्रेन है, इस मेम्ब्रेन को अगर अपन कहें जैसे H2 है तो इसके ट्रांसपोर्ट के लिए क्या होते हैं आपके प्रोटीन के बनी संरचनाएं होती है। अब ये प्रोटीन की बनी जो संरचनाएं हैं ये क्या होती है, एक चैनल प्रोटीन की तरह क्या करती है आपके चैनल की तरह क्या होती है कार्य करते हैं। और इसमें आठ प्रकार के एट टाइप के जो है वो आपके क्या होते हैं एक्वापोरिन होते हैं। तो मेम्ब्रेन लिपिड, लिपिड किसी भी तरीके से पार्टिसिपेट नहीं कर रहा इसके रेस्पेक्ट में। कैरियर कार्बोहाइड्रेट तो ये भी काम नहीं कर रहा, चैनल प्रोटीन ये बिल्कुल काम कर रहा है, और कैरियर लिपिड तो ये भी किसी भी तरीके से काम नहीं कर रहा है। तो झिल्लीय लिपिड, नहीं, वाहक शर्करा नहीं, चैनल प्रोटीन हो जाएगा और वाहक लिपिड हो जाएगा। तो आंसर क्या होगा? थर्ड ऑप्शन क्या हो जाएगा? किसके रिस्पेक्ट में? एक्वापोरिन के रिस्पेक्ट में। क्लियर है बात यहाँ पे? अच्छे से आगे समझ में, ठीक है, आगे बात समझे, ठीक है। नेक्स्ट, तो थर्ड ऑप्शन होगा इसका। Which one of the following PGR induce parthenocarpy in tomato? NCERT का बिल्कुल स्टेटमेंट है कि अनिषेक फलन और विशेषकर किसके अंदर? टमाटरों के अंदर कौन प्रदर्शित करता है? बिल्कुल एनसीईआरटी का स्टेटमेंट है। ऑक्सिन हार्मोन क्या करता है आपके? प्रदर्शित करता है। ऑक्सिन, जिब्रेलिन, साइटोकाइन, इथाइलिन। तो ऑप्शन क्या होगा? फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? 169 के अंदर क्या हो जाएगा? फर्स्ट ऑप्शन राइट हो जाएगा अकॉर्डिंग एनसीईआरटी डाटा। ठीक है बात। Next 170, chemoosmotic related with respiration photosynthesis does not require. रसोपरासरणी की जो प्रक्रिया है उसके लिए आवश्यक नहीं है। तो आपको अच्छे से पता है कि इस तरीके से अगर अपन देखें तो यहां पर जो प्रोटॉन है बाहर भी है और इसके अंदर भी क्या होते हैं, थाइलेकोइड की बात करते हैं तो इनमें भी क्या होते हैं आपके प्रोटॉन क्या होते हैं, प्रेजेंट होते हैं, होते हैं कि नहीं होते? तो यहां पर क्या क्या चाहिए देखो, मेम्ब्रेन परमेबिलिटी शो करनी चाहिए, तभी वो क्या होगा, प्रोटॉन बाहर से अंदर की तरफ आएगा, ठीक है, या फिर अंदर से बाहर की तरफ जाएगा, क्योंकि यहां पे प्रवणता क्या हो जाएगी, ज्यादा हो जाएगी, पीएच क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। प्रोटॉन पंप काम करेगा, बिल्कुल सही बात है, क्योंकि प्रेशर यहां पे ज्यादा हो जाएगा, यहां पे क्या है, बाहर की तरफ क्या होगा, कम होगा। तो ये चाहिए किसके रिस्पेक्ट में, केमोस्मोटिक के रिस्पेक्ट में चाहिए चाहिए। एटीपी बनता है तो एटीपी को बनाने के लिए तो ये प्रोसेस हो रहा है, तो यहां पर एटीपी की रिक्वायरमेंट नहीं है। ए प्रोटॉन ग्रेडियंट, तो प्रोटॉन ग्रेडियंट होना चाहिए, अभी बताया यहां पर प्रोटॉन का ग्रेडियंट क्या होता है, ज्यादा होता है, और बाहर की तरफ प्रोटॉन का ग्रेडियंट क्या होता है आपके, कम होता है। एटीपीएस एंजाइम बिल्कुल एफ वन पार्टिकल के अंदर क्या होता है आपके, प्रेजेंट होता है। तो सेकंड ऑप्शन की रिक्वायरमेंट नहीं है, 170 के अंदर है, ठीक है। 171, select the incorrect match, sponge, gemmules, yeast, bulb, water hyacinth, offset, agave, bulbil. Sponge, gemmule, yeast, शल्ककंद, जलकुंभी, भूस्तारिका, अगेव, पत्र प्रकलिका। तो ये बिल्कुल सारे मैच करिए, केवल एक को छोड़ करके ईस्ट, क्योंकि ईस्ट के अंदर क्या होता है आपके बाइंड, बडिंग होता है, क्या होता है, बडिंग प्रोसेस देखने को मिलता है। तो सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा आपके, राइट हो जाएगा। तो 171 का क्या हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन है। 172, egg apparatus is made up of, अंड उपकरण बना होता है। देखो बिल्कुल यहां पर आपको पता होना चाहिए और पता भी है आपको, इस तरीके से संरचना है, ठीक है, तो यहाँ पर इसको क्या बोलते हैं, एग अपरेटस। तो इसमें क्या आएगा, एक तो एग सेल, एग सेल आ जाएगा, प्लस क्या आ जाएगा आपके सिनर्जिड आ जाएगा। तो दोनों को मिलाकर के क्या बोलेंगे, एग अपरेटस बोलेंगे। ठीक है बात। तो यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन क्या होगा, राइट हो जाएगा, बिल्कुल एनसीईआरटी बेस्ड स्टेटमेंट है, तो फोर्थ ऑप्शन क्या होगा, राइट हो जाएगा। ठीक है, next 173, Consider rod-like structure as embryonal axis. X is the region at which cotyledon is attached. Identify A and B. छड़ जैसी भ्रूणीय अक्ष के बारे में विचार करें। बीज पत्र के संधि स्थल X क्रम से A और B को पहचानिए। तो यहाँ पे सीधी सी बात है, इसको अगर अपन एम्ब्रियोनिक एक्सिस मान रहे हैं तो इसके ऊपर वाला भाग क्या होता है, एपिकोटाइल, जो आगे चल करके क्या बनाता है आपकी प्लूम्यूल से रिलेटेड जो भी भाग बन रहा है, ठीक है, स्टेम का भाग बन रहा है, शूट का भाग बन रहा है, उसके फॉर्मेशन में क्या करता है, सहायता करता है, हेल्प करता है। और इस एम्ब्रियोनिक एक्सिस से नीचे वाला जो भाग है जिसको अपन क्या बोल रहे हैं, रेडिकल बोल रहे हैं, तो ये रेडिकल कहीं ना कहीं रूट के फॉर्मेशन में, रूट कैप के फॉर्मेशन में क्या करता है, सहायता करता है। तो एपिकोटाइल तो ऊपरी भाग हो गया और हाइपोकोटाइल क्या हो जाएगा, निचला भाग हो जाएगा। तो बीज पत्रोपरिक तो क्या हो गया, ऊपरी भाग, और बीज पत्राधार क्या हो गया आपके, निचला भाग हो गया। जबकि अदर अपन देखें तो ये मैच नहीं कर रहे, तो फर्स्ट ऑप्शन क्या होगा, 173 का क्या हो जाएगा आपकी, राइट हो जाएगा। ठीक है, next 174, Alexander Fleming discovered first antibiotic penicillin in 1929 when he study on bacteria. Alexander जो काम कर रहा था लेबोरेटरी के अंदर, ठीक है, प्रयोगशाला के अंदर काम कर रहा था, तो उसने सबसे पहले जो बैक्टीरिया को स्टडी किया, या जब अपन कहते हैं कि जो पेनिसिलिन एक एंटीबायोटिक है जिसकी खोज जो है वो इसने की थी, ठीक है, तो वो पेनिसिलिन की खोज करने का जो कारण था वो था बैक्टीरिया, और वो बैक्टीरिया भी कौन सा, विशेषकर कौन सा था, स्टेफाइलोकोकस था। तो स्ट्रेप्टोकोकस नहीं है, स्टेफाइलोकोकस है। पेनिसिलियम नोटेटम से तो प्राप्त किया था, ये ग्रो कर गया था वहां पे, पेट्री डिस्क पे ग्रो कर रहा था, ठीक है, डिप्लोकोकस भी नहीं होगा। तो सेकंड ऑप्शन क्या होगा इसके रिस्पेक्ट में, 174 का क्या हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन राइट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, lactic acid bacteria can increase following vitamin. निम्न विटामिन में से किसे लैक्टिक अम्ल जीवाणु बढ़ा सकते हैं? तो बिल्कुल दो चीजें हैं कर्ड के रिस्पेक्ट में, एक तो विटामिन बी ट्वेल्व है और एक डाइजेशन में क्या करता है आपके हेल्प करता है, जो हार्मफुल बैक्टीरिया होते हैं या जो माइक्रोब्स होते हैं उनको भी क्या करता है वो किल करता है। तो विटामिन बी ट्वेल्व जो है वो इसके रिस्पेक्ट में, इस स्टेटमेंट के रिस्पेक्ट में क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। ठीक है, next, Which is the competitive inhibition या inhibiting enzymes responsible for synthesis of cholesterol? निम्न में से कौन सा कोलेस्ट्रॉल निर्माण के लिए उत्तरदायी एंजाइम का प्रतिस्पर्धक संदमक होता है? तो साइक्लोस्पोरिन नहीं होगा। साइक्लोस्पोरिन तो क्या होता है, इम्यूनोसप्रेसिव ड्रग्स होता है। स्ट्रेप्टोकाइनेज क्या होता है, जो रुधिर का थक्का होता है उसको तोड़ने में या उसको डिसॉल्व करने में हेल्प करता है। स्टेटिन जो है वो आपके एक ईस्ट है, ठीक है, मोनस्कस परप्यूरियस। और जो लाइपेज है वो भी एक एंजाइम है जो लिपिड जो होता है उसको डिसॉल्व करने में, उसको तोड़ने में क्या करता है, हेल्प करता है। बट कोलेस्ट्रॉल के लिए यहाँ पे क्या होगा, स्टेटिन क्या होगा, जो ईस्ट से फाइंड आउट होता है, प्राप्त होता है। थर्ड ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है बच्चों, next question, which of the following radiation used during formation of mutation breeding plants? निम्न में से किस विकिरण का उपयोग उत्परिवर्तन संकरित पौधों के निर्माण में किया जाता है? Gamma radiation, red light, UV rays और विजिबल लाइट, या फिर गामा विकिरण, लाल प्रकाश, यूवी किरण और दृश्य प्रकाश। तो अकॉर्डिंग एनसीईआरटी अगर अपन कहें तो फर्स्ट ऑप्शन क्या होगा अपना, राइट हो जाएगा, गामा रेडिएशन। ठीक है, नेक्स्ट 178, तो 177 क्या first option, ozone depletion is occurring widely in the, depletion is particularly marked over the. देखो एनसीईआरटी का डाटा है बिल्कुल कि जो ओजोन अवक्षय है विस्तृत रूप से कहां पे या कौन सी परत में पाया जाता है, तो ऑप्शन क्या होगा, स्ट्रेटोस्फीयर। तो स्ट्रेटोस्फीयर इसमें भी, इसमें भी है, ठीक है, तो ये नहीं होंगे इसमें। और ये जो है वो कहां पे देखने को मिलता है, तो अंटार्कटिका जोन के अंदर जो है वो देखने को मिलता है। तो फोर्थ ऑप्शन क्या होगा इसका, राइट हो जाएगा, समताप मंडल और अंटार्कटिका। तो 178 का क्या है, फर्स्ट, फोर्थ ऑप्शन क्या होगा, राइट हो जाएगा। ठीक है, बिल्कुल एनसीईआरटी का डाटा है ये। Which of the following group represent minimum species diversity among vertebrates? निम्नलिखित में से कौन सा समूह कशेरुकों की सबसे कम विविधता प्रदर्शित करता है? एनसीईआरटी ने तीन पाई चार्ट दिए, बिल्कुल याद रखने हैं, इनवर्टिब्रेट्स के रिस्पेक्ट में, वर्टिब्रेट्स के रिस्पेक्ट में और प्लांट्स के रिस्पेक्ट में। ठीक है, तो अपन बात करें यहाँ पे वर्टिब्रेट्स के रिस्पेक्ट में, कशेरुकियों के रिस्पेक्ट में, तो सबसे ज्यादा अगर अपन देखें, ठीक है, तो फिश आता है और सबसे कम आपके क्या होता है, मैमल्स होते हैं। ठीक है, बर्ड्स सेकंड नंबर पे आएंगे, रेप्टाइल्स थर्ड नंबर पे आएंगे और एम्फीबियन किस में आएंगे आपके फोर्थ नंबर पे आएंगे। और सबसे कम कौन होंगे आपके, मैमल्स होंगे। तो यहां पर 179 का क्या होगा, सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट 180, Vertical distribution of different plants like tree, shrubs, herbs, grasses, इनका ऊर्ध्वाधर रूप से जो वितरण होता है भाई, जैसे ये ग्रासेस हैं, ये श्रब्स हो गए इस तरीके से, और यहाँ पर ये क्या हो गए आपके प्लांट्स हो गए, तो इनका जो ऊर्ध्वाधर रूप से जो वितरण होता है वो क्या कहलाता है, स्ट्रैटिफिकेशन कहलाता है या फिर स्तरीकरण कहलाता है। तो फर्स्ट ऑप्शन क्या होगा, राइट हो जाएगा 180 का। ठीक है बात, यहाँ पे आगे बात समझिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपन। नेक्स्ट एनसीईआरटी का डाटा है, IUCN red list 2004 documented the extinct and species, total दे रखा है, बिल्कुल एनसीईआरटी का डाटा दे रखा है ये, और एनसीईआरटी का जो डाटा वो एज it is याद रखना है अपने को, 338, 359 और 87। तो थर्ड ऑप्शन क्या होगा, 181 का क्या हो जाएगा आपके, राइट हो जाएगा। ठीक है, तो इसके अंदर थर्ड ऑप्शन क्या होगा, राइट हो जाएगा। 338 वर्टिब्रेट्स है, 359 जो है इनवर्टिब्रेट्स है और 87 क्या हो जाएंगे आपके प्लांट्स हो जाएंगे। ठीक है, next, find the wrongly match pair, endemism में, ठीक है, मतलब ये वो प्रजाति होती है जो एक विशेष स्थान में क्या होती है, प्रेजेंट होती है। ठीक है, हर जगह प्रेजेंट नहीं होती है। ठीक है, रीजन विथ स्पीसीज रिचनेस बिल्कुल हॉट स्पॉट होता है, एलियन स्पीसीज बिल्कुल सही बात है, लंग्स ऑफ प्लेनेट ये गलत है क्योंकि अमेज़न फॉरेस्ट एरिया जो होता है उसको अपन क्या मानते हैं, ग्रह के फेफड़े मानते हैं, जो लगभग सबसे अधिक मात्रा में ऑक्सीजन को क्या करता है, मुक्त करता है। तो ये रॉन्गली क्या हो जाएगा, मैच हो जाएगा। तो 182 का जो है आपके क्या हो जाएगा, फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, next, the term biomagnification refer to, ठीक है, जैव आवर्धन संबंधित है, increase in concentration of non degradable pollutants through a food chain, growth of organism due to food consumption, decrease in population size, increase in population size. तो फूड चेन के अंदर जैसे एक एग्जांपल भी दे रखा है एनसीईआरटी के अंदर डीडीटी का, तो डीडीटी जो होता है वो हर एक फूड चेन के अंदर जो पोषक स्तर होता है, ट्रॉपिकल लेवल होता है, उसमें क्या होता है, उसकी सांद्रता क्या होती है आपके बढ़ती जाती है। तो वो बेसिकली रिप्रेजेंट करता है बायोमैग्निफिकेशन को, और ये बेसिकली क्या होते हैं, नॉन डिग्रेडेबल होते हैं। तो एनसीईआरटी ने एक लाइन भी दी है, ये डाइजेस्ट भी नहीं हो सकते और एक्सक्रीट भी नहीं होंगे, मतलब पाचित भी नहीं होते और उत्सर्जित भी नहीं होते हैं। ठीक है, तो यहां पर फर्स्ट ऑप्शन क्या होगा, 183 का, 183 का फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, next, kingdom of unicellular eukaryotic and unicellular prokaryote, एक कोश के ससीम केंद्र की और एक कोश के असीम केंद्र की का क्रम से जगत है। देखो, एक कोश की जो ससीम केंद्र की है, जो यूकैरियोटिक है, वो इनमें से अगर अपन देखें तो ये है और ये भी है। ठीक है बात।
लेकिन माइकोटा मतलब फंगस, तो फंगस जो है वो आपके क्या होते हैं, एक कोश के भी होते हैं और क्या होते हैं आपके बहुकोशिकीय अवस्था भी देखने को मिलते हैं, ठीक है। और ये दोनों ही क्या आपके यूकैरियोटिक होता है, बट प्रोकैरियोटिक पूछा है तो प्रोकैरियोटिक के नाम पे क्या होगा, ये हो जाएगा। तो थर्ड ऑप्शन क्या होगा, राइट हो जाएगा। तो 184 का क्या हो जाएगा, third option. Next, find the incorrect about euglenoids. अच्छा क्वेश्चन है, यूग्लिनोइड्स प्रोटिस्टा से रिलेटेड है, गलत कथन को पहचानिए। They generally occur in stagnant salty water, fresh water में प्रेजेंट होता है, तो यही गलत हो गया फर्स्ट। और देख लेते हैं, they have proteinaceous pellicle, बिल्कुल सेल वॉल नहीं होता बट पेलिकल लेयर प्रेजेंट होता है। They have to flagella, दो फ्लैजिला होते हैं, एक लॉन्ग साइज का एक स्मॉल साइज का। They are mixotrophic, बिल्कुल यूग्लिना अगर लाइट की प्रेजेंस में है तो फोटोसिंथेसिस करता है, और अगर लाइट नहीं है तो वो एनिमल्स की तरह फूड को क्या कर लेता है, एंगल्फ कर लेता है, हेटेरोट्रोफिक हो जाता है, इसलिए इसको अपन क्या बोलते हैं, मैक्सोट्रोपिक बोलते हैं। तो ये तीनों स्टेटमेंट सही है, बट फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा इस स्टेटमेंट के रिगार्डिंग में, ठीक है। नेक्स्ट, बी सेक्शन के अंदर अगर अपन देखें तो निम्न लक्षणों के आधार पर पादप समूह को पहचानिए। Identify the plant group on the basis of following character. अब देखो यहाँ पे कुछ कैरेक्टर दिए, अगर अपने से ये पूछा गया है कि ये जो ऑप्शन है वो ऑप्शन किससे रिलेटेड है, ठीक है। प्रेजेंस ऑफ वेस्कुलर टिश्यू, तो प्रेजेंस ऑफ वेस्कुलर टिश्यू कहां से स्टार्ट हो जाता है, Pteridophyta, gymnosperm, angiosperm. Endosperm formation before fertilization, तो ये याद रखना यूनिक फीचर आप ये कह सकते हो कि ये बेसिकली जिम्नोस्पर्म के अंदर होता है, अनावर्त बीजियों के अंदर होता है, जिसमें निषेचन से पहले भ्रूणपोष क्या होता है आपके बन जाता है, और वो क्या होता है आपके क्या होगा, अगुणित संरचना कहलाता है। Formation of two kind of spore, तो टू काइंड ऑफ स्पोर जो है वो आपके क्या होते हैं, प्रेजेंट होते हैं। मोस्ट मेम्ब्रेन है वुडी नेचर, तो जो वुडी नेचर है वो बेसिकली किसमें होता है आपके जिम्नोस्पर्म में देखने को मिलता है, क्योंकि जिम्नोस्पर्म के अंदर जो शाकीय पादप होते हैं वो विशेषकर देखने को नहीं मिलते हैं। तो ये ऑप्शन जो है वो किसको जाएगा, जिम्नोस्पर्म को, या फिर अगर अपन कहें अनावर्त बीजियों को जो है ये ऑप्शन जाएगा, क्योंकि यहां पर याद रखना है, देखो एंडोस्पर्म जो होता है वो पहले ही बन जाता है बिफोर फर्टिलाइजेशन, बट जो एंजियोस्पर्म होता है उसमें आफ्टर फर्टिलाइजेशन एंडोस्पर्म का क्या होता है, फॉर्मेशन होता है। तो 186 का क्या हो जाएगा, fourth option. Next, which of the following is a common character among xylem, phloem, pith and pericycle of dicot stem? <clears throat> द्विबीजपत्री तनों में जाइलम, फ्लोएम, मज्जा परिरंभ के लिए निम्न में से कौन सा एक समान है, लक्षण है? देखो मेड अप ऑफ कोलेनकाइमा, तो सारे कोलेनकाइमा के नहीं होते हैं।
Include in stelar region, तो बिल्कुल अपन ये कहें तो स्टीलर रीजन के अंदर प्रेजेंट होता है कि भाई जैसे ये स्टीलर रीजन है तो इसके अंदर अपन पेरिसाइकिल को काउंट करते हैं और इससे बाहर जो एंडोडर्मिस होता है उसको अपन काउंट करते हैं किसके अंदर, एक्स्ट्रा स्टीलर के अंदर क्या किया जाता है, काउंट किया जाता है। Part of vascular tissue system, तो वैस्कुलर टिश्यू सिस्टम के अंदर क्या आता है आपके, जाइलम एंड फ्लोएम आता है। Include in extra stelar, extra stelar में एंडोडर्मिस के बाद का जो रीजन है वो क्या किया जाता है, काउंट किया जाता है। तो यहां पर ऑप्शन क्या होगा, सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा, 187 का क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। ठीक है, next, adsorption of water by seeds is example of, बिल्कुल एनसीईआरटी में दे रखा है कि भाई जो सीड्स जो वाटर का एब्जॉर्प्शन करते हैं तो सबसे पहले एक प्रोसेस के थ्रू होता है और उस प्रोसेस को अपन क्या बोलते हैं, इम्बाइबिशन, क्योंकि यहां पर क्या शब्द काम में लिया गया है, एडजॉर्प्शन। ठीक है, तो एडजॉर्प्शन बेसिकली किसके लिए काम में आता है, इम्बाइबिशन के लिए या अंतरचूषण के लिए क्या होता है आपके काम में लिया जाता है। तो यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन क्या हो जाएगा, ये पूछा है, याद रखना, एडजॉर्प्शन ऑफ वाटर ऐड किए जाते हैं कौन से प्रोसेस के थ्रू, इम्बाइबिशन के थ्रू। तो 188 का क्या होगा आपके फोर्थ ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा इसके अंदर। ठीक है बात। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, मैच the column, स्तंभों का मिलान कीजिए। देखो बिल्कुल एनसीईआरटी के अंदर दे रखे हैं, व्युत्पक भी दे रखे हैं और उनके नाम भी दे रखे हैं। एडेनिन डेरिवेटिव, तो एडेनिन डेरिवेटिव बेसिकली काइनेटिन है। टर्पाइंस की बात करिए गैसेस हार्मोन की तो फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा। टर्पाइंस की बात करें तो जिब्रेलिक एसिड है और कैरोटीनॉइड्स की बात करें तो एबीए एब्सिसिक एसिड हो गया। तो अब इसमें अगर अपन मैच करें तो यहाँ पर ए जो है वो किसके साथ में मैच कर रहा है, सेकंड के साथ में, बी जो है वो किसके साथ में मैच कर रहा है, थर्ड के साथ में, ठीक है। और जो सी है वो किसके साथ में मैच कर रहा है आपके, गेशियस हार्मोन। सी जो है वो क्या हो जाएगा आपके, गेशियस हार्मोन। तो यहाँ पर ये मैच नहीं कर रहा तो ये मैच कर रहा है, ये मैच कर रहा है और ये मैच कर रहा है। कैरोटीनॉइड डेरिवेटिव्स कौन से होते हैं आपके, ए बी। तो फोर्थ ऑप्शन क्या होगा, राइट हो जाएगा इसके अंदर। बिल्कुल एनसीईआरटी बेस्ड डाटा है ये। तो 189 का क्या हो जाएगा आपके, फोर्थ ऑप्शन है, ठीक है। Next, find out the correct ploidy nature of ABC in flowering plants, मतलब एंजियोस्पर्म की बात हो रही है यहाँ पे। तो यहाँ पे याद रखें, जैसे अभी अपन ने क्वेश्चन एक डिस्कस भी किए है और काफी इंपॉर्टेंट भी है, एग सेल हैप्लॉइड होता है, एम्ब्रियो डिप्लॉइड होता है और एंडोस्पर्म क्या होता है आपके, ट्रिप्लॉइड कंसीडर किया जाता है। तो यहाँ पर एन टू एन और थ्री एन सीक्वेंस हो जाएगा। तो यहाँ पे सीक्वेंस के नाम पे देखें तो थर्ड ऑप्शन क्या होगा, राइट हो जाएगा। तो 190 का क्या हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the following statement describe prophase first of meiosis. निम्न कथनों पर अर्धसूत्री विभाजन के प्रोफेज फर्स्ट का विवरण किया गया है। अब यहाँ पे सीक्वेंस देखा है, देखो दिखाया गया है और इसमें से आपसे पूछा गया है कि सीक्वेंस, मैंने क्या कहा, इसमें जो मियोसिस है प्रोफेज फर्स्ट का काफी इंपॉर्टेंट होता है, इसमें हर बार एक क्वेश्चन आता ही है, ठीक है। तो उसी बेसिस पे जो है वो आपके फ्रेम किए गए क्वेश्चन, ठीक है।
Thin thread like chromosome appear, appearance of recombinant nodules, formation of bivalent tetrad, terminalization of chiasmata, appearance of chiasmata, ये कुछ दे रखे हैं पॉइंट। अब इनको अरेंज करना है तो फर्स्ट सबसे पहले क्या होगा, thin thread like chromosome appear होगा लेप्टोटीन के अंदर। Second formation of bivalent tetrad जो है वो किसके अंदर हो जाएगा, जाइगोट। हाँ क्लियरली जो है वो आपके किसमें होगा, पैकाइटीन में होगा, पर जाइगोटीन में होगा। अपीयरेंस ऑफ रिकॉम्बिनेंट नोड्यूल्स किसमें हो जाएगा आपकी, पैकाइटीन के अंदर। अपीयरेंस ऑफ काइज्मेटा किसमें हो जाएगा, डिप्लोटीन के अंदर। और टर्मिनलाइजेशन ऑफ काइज्मेटा किसमें हो जाएगा, डाइकाइनेसिस के अंदर आ जाएगा। तो फर्स्ट अगर ये कहें तो फर्स्ट आ गया, फिर उसके बाद में क्या आ गया, सेकंड आ गया, फिर उसके बाद में क्या आ गया आपके थर्ड ऑप्शन, ये सीक्वेंस अगर अपन देखें तो फोर्थ ये और फिफ्थ ये हो गया। तो फर्स्ट है, फिर उसके बाद में क्या है आपके थर्ड है, फिर उसके बाद में क्या है सेकंड है, फिर उसके बाद में फिफ्थ है, और फिर उसके बाद में मतलब फर्स्ट ऑप्शन क्या होगा अपना राइट हो जाएगा। तो 191 का क्या हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन राइट। अब देखो ये दे रखा है, इसमें सीक्वेंस मैच नहीं कर रहा है, इसमें सीक्वेंस मैच नहीं कर रहा है, और इसमें भी सीक्वेंस जो है वो आपके मैच नहीं कर रहा है। बट यहाँ पे देखो अगर आप कंफ्यूज हो रहे हो तो देख लो एक बार, यहाँ पे सीक्वेंस चेंज है, ठीक है। तो फर्स्ट ऑप्शन क्या होगा, राइट हो जाएगा। Physiological ecology try to understand, कार्य की देखो, कार्य की एनसीईआरटी का एक स्टेटमेंट है, ऑर्गेनिज्म का जो स्टडी होता है वो फिजियोलॉजिकल लेवल पे किया जाता है, ये याद रखना। और ऑर्गेनिज्म अपन ये कहें तो एक पर्टिकुलर स्पीसीज से रिलेटेड होते हैं। How different type of population, तो पॉपुलेशन डिफरेंट नहीं होता, सेम ही पॉपुलेशन है। How different type of ecosystem, तो इकोसिस्टम, तो इकोसिस्टम में तो क्या होता है, फूड चेन आ गया, ट्रॉपिक लेवल आ गया, तो अलग अलग स्पीसीज के मेंबर हो गए, तो ये भी नहीं होगा। How different organism are adapted to environments in form of not only survive but also reproduce, बिल्कुल डिफरेंट ऑर्गेनिज्म मतलब आपके different type of organism और इकोलॉजी सेम इकोलॉजी से आपके क्या है रिलेटेड हो गए आपके। तो ये जो एनवायरमेंट से इंटरेक्ट कर रहे हैं बट कहीं ना कहीं रिप्रोडक्शन के लिए भी not only survive but also reproduction, तो रिप्रोडक्शन के लिए भी क्या आपके रिस्पॉन्सिबल है। How different type of abiotic factors, ये भी नहीं होगा। तो यहाँ पे ऑप्शन क्या होगा, थर्ड ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। तो 192 का क्या होगा, third option. Next, species diversity increase as we go, तो बिल्कुल सही है। अगर अपन ये कहें अर्थ के अकॉर्डिंग है ना, तो अगर अपन किधर से किधर जाते हैं, अगर अपन इसको इक्वेटर माने तो इक्वेटर से जैसे अपन पोल की तरफ जा रहे हैं तो स्पीसीज डाइवर्सिटी क्या होता है आपके, डिक्रीज होता है। बट अगर अपन पोल से इक्वेटर की तरफ आ रहे हैं तो स्पीसीज डाइवर्सिटी क्या होता है आपके, इंक्रीज होता है। तो फ्रॉम पोल टू इक्वेटर, ध्रुवों से भूमध्य रेखा की ओर हो जाएगा। तो from equator to pole, from mountain to mountain, from sea level to mountain, ये नहीं होगा। लेकिन यहां पर आप याद रखना पोल से किधर आ रहा है आपके, इक्वेटर की तरफ आ रहे हैं, तो क्या होगा आपके स्पीसीज डाइवर्सिटी देखने को मिलेगा हाई अमाउंट के अंदर। तो 193 का first option. Next, Number pyramid of lake pond ecosystem is, है ना, झील और तालाब के अंदर बिल्कुल क्या होगा, स्ट्रेट हो जाएगा। यहां पर याद रखना है कि भाई अगर प्रोड्यूसर हो तो उसका नंबर क्या होता है ज्यादा, बट स्मॉल फिश है जैसे जू प्लैंकटन है उसका नंबर आपकी कम होता है, बट स्मॉल फिश उसका नंबर और कम, और सबसे कम किसका होगा, वेल का होगा, या जो लार्ज साइज की फिश है उसका नंबर कम होगा। तो फर्स्ट ऑप्शन क्या होगा, राइट हो जाएगा। तो 194 का क्या होगा, first option. Next, which of the following is not an adaptation for altitude sickness? Not adaptation है, मान अनुकूलन नहीं है। Increase in red blood cells बिल्कुल सही है, एक अनुकूलनता का भाग है। Decrease in binding capacity of haemoglobin, ठीक है ना, ये भी आपके क्या है, कैपेसिटी बोल दो या फिर आपके क्या बोल दो, एफिनिटी बोल दो, एफिनिटी बोल दो, ठीक है ना, एक ही बात है। इंक्रीज ब्रीदिंग रेट ये बिल्कुल सही है, बट नोजिया एंड फैटिगो, जी मिचलाना और थकान होना, ये सिम्टम्स है, ये उसके अनुकूलनता जो है वो आपके देखने को नहीं है, ये याद रखना आप। ये उसके क्या हो गए आपके सिम्टम्स हो गए, ठीक है। तो फोर्थ ऑप्शन क्या होगा, 195 के अंदर क्या होगा, फोर्थ ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा, ठीक है। Next, the species area relation study by the Alexander von Humboldt, ठीक है। तो इसने एक ग्राफ दिया था और ग्राफ के अकॉर्डिंग अपन कहें एरिया और स्पीसीज रिचनेस, तो एक एरिया तक बढ़ेगा, फिर उसके बाद में क्या हो जाएगा आपके डाउनफॉल। डाउनफॉल मतलब स्पीसीज रिचनेस इतना देखने को नहीं मिलेगा जितना स्टार्टिंग में देखने को मिलेगा। तो यहां पर एस जो है वो किसको डिनोट करता है, स्पीसीज रिचनेस को क्या करता है, डिनोट करता है, या प्रजाति की अधिकता को क्या करता है, डिनोट करता है। तो 196 का क्या हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन क्या होगा, राइट हो जाएगा, ठीक है। Next, how many techniques given below are used to fix the ex situ conservation? नीचे दी गई कितनी उपाय बहिस्थानीय संरक्षण के क्षेत्र के लिए उत्तरदायी है। देखो यहां पर जीन बैंक एक्स सीटू में आता है, नेशनल पार्क एक्स सीटू में नहीं आता, इन सीटू में आता है, जूलॉजिकल पार्क एक्स सीटू में आता है, जर्म प्लाज्म बैंक ये भी एक्स सीटू में आता है, सीड बैंक एक्स सीटू में आता है, बायोस्फीयर रिजर्वायर नहीं आता, इन सीटू में आता है, स्केटेड ग्रूव्स ये भी इन सीटू में आता है, वाइल्ड लाइफ सफारी पार्क ये एक्स सीटू में आता है, बॉटनिकल गार्डन भी किसमें आता है, एक्स सीटू में ही आता है। तो एक तो ये हो जाएगा जीन बैंक, एक हो जाएगा जूलॉजिकल पार्क, तीसरा क्या हो जाएगा आपके germ plasm conservation, fourth number क्या हो जाएगा, सीड बैंक हो जाएगा, फिफ्थ नंबर आपके क्या होगा, वाइल्ड लाइफ सफारी, और सिक्स नंबर क्या हो जाएगा, बॉटनिकल गार्डन। तो छह यहां पर एक्स सीटू जो बच गए वो किसके रिस्पेक्ट में है, इन सीटू के रिस्पेक्ट में है, ठीक है। तो यहां पर आंसर क्या होगा, थर्ड ऑप्शन क्या होगा, राइट हो जाएगा। तो 197 का क्या होगा, थर्ड ऑप्शन राइट हो जाएगा, ठीक है। Next, अब देखो मैच द फॉलोइंग कॉलम, निम्न स्तंभों का मिलान कीजिए। टेलर और कलीग्स, देखो टेलर और कलीग्स एनसीईआरटी ने बिल्कुल दिए है कि भाई जो मीजेल्सन और स्टाल थे उन्होंने डीएनए की अर्ध संरक्षी प्रतिकृति और सेमी कंजर्वेटिव मेथड को एक्सपेरिमेंटली प्रूव किया था। और यूकैरियोट वो इकोलाई के अंदर था, ये यूकैरियोटिक के रिलेटेड है, तो डीएनए से रिलेटेड है, ये किससे रिलेटेड है, डीएनए से क्या होता है आपके रिलेटेड होता है, ठीक है। तो यहां पर अगर अपन कहें तो जो पॉइंट है, ठीक है, तो डीएनए से रिलेटेड हो जाएगा ये। हर्षे और चेज की बात करें तो डीएनए जो है वो एक जेनेटिक मटेरियल, ये इन्होंने बताया था एक्सपेरिमेंटली। ग्रिफिथ की बात करें तो ग्रिफिथ जो है वो ट्रांसफॉर्मेशन प्रिंसिपल दिया था। जेकब मोनाल्ड की बात करें तो लैक ओपेरोन के लिए था। तो अब उस हिसाब से आप मैच कर लो। टेलर जो है वो ए के लिए क्या हो जाएगा, सेकंड, तो ये तो नहीं होगा, सेकंड हो गया। बी की बात करें हर्षे चेज की, तो DNA is the genetic material, तो यहां पर जो है वो आपके क्या हो जाएगा, देखो ए जो है वो आपके सेकंड हो गया और यहां पर फोर्थ जो है ये हो गया, ठीक है, ये हो गया ना। फिर ग्रिफिथ की बात करें तो ग्रिफिथ जो है वो ट्रांसफॉर्मेशन प्रिंसिपल के लिए ये हो जाएगा। फिर जेकब मोनाल्ड की बात करें तो ये हो जाएगा, मतलब ये वाला जो है, ठीक है, ये हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे थर्ड ऑप्शन क्या होगा, राइट हो जाएगा। तो 198 का क्या हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन क्या होगा, राइट हो जाएगा, ठीक है। तो 198 का क्या हुआ, third option. Next, which one can not be synthesized from DNA directly, कौन डीएनए से प्रत्यक्ष रूप से संश्लेषित नहीं हो सकता? तो एक सीक्वेंस होता है, डीएनए से क्या बनना चाहिए, आरएनए, और आरएनए से क्या बनना चाहिए, प्रोटीन का निर्माण होना चाहिए। ये सीक्वेंस होता है, इसी को क्या बोलते हैं, सेंट्रल डोगमा। एमआरएनए बनेगा, टीआरएनए बनेगा, आरएनए बनेगा, बट प्रोटीन डायरेक्टली कभी भी नहीं बनता। पहले आरएनए बनेगा, फिर आरएनए से क्या बनेगा, आपके प्रोटीन का क्या होगा, निर्माण हो जाएगा। तो 199 का क्या हो जाएगा, फोर्थ ऑप्शन। पूछा है ना, can not synthesize from DNA directly. Next question, father of Indian green revolution, भारतीय हरित क्रांति के जनक। देखो बिल्कुल एनसीईआरटी में दे रखा है, स्वामीनाथन, सभी को पता है। बोरलॉग तो आपके क्या थे, father of green revolution, but भारतीय जनक कौन थे, स्वामीनाथन। पंचानन महेश्वरी नहीं है, इन्होंने तो एम्ब्रियोलॉजी भ्रूणकी पे क्या किया था, काम किया था। आर मिश्रा ये इकोलॉजी से रिलेटेड थे, पारिस्थितिकी से रिलेटेड थे। तो इसके अंदर जो आंसर है वो क्या हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। क्लियर है बात यहाँ पे, ठीक है, आगे बात समझिए। तो इस तरीके से देखो बच्चों, अपने एक एक करके वन बाय वन करके सारे क्वेश्चन सोल्व किए। वैसे तो आपके मेरे को पता है कि आप सारे क्वेश्चन जो है वो बिल्कुल राइट हुए, फिर भी अगर मैं कह रहा हूं आपको एक दो क्वेश्चन अगर रह गए डाटा के बेसिस पे है या जो भी है, ठीक है ना, तो उसको एक बार आप वापस से उन डाटा को एक बार रिकॉल कर ले, रिवाइज कर ले, ठीक है।
तो उम्मीद है आपको जो है वो पेपर अच्छे से एक्सप्लेन आपको हुआ होगा, ठीक है। पढ़ते रहिए, ऑल the Best.